नमो नमो बच्चों, संस्क्रित की क्लास में आप सभी का हादिक स्वागत अभिनंदन सुनिए, कक्षा 9 के ये पाठ है और कक्षा 9 के पाठ 2 में हम स्वान काग नाहाँ पाठ की चर्चा करेंगे स्वान कागा हो मतलब सोने का कववा आपने सारे प्रकार के कववे देखे होंगे, लेकिन सोने का कववा नहीं देखा होगा ये बात अभी वर्तमान परिपेक्षे की नहीं है, ये बात पुराने समय की है ये कहानी पुराने समय की है, इसलिए ज़्यादा चिंतन का विशे नहीं है केवल कहानी सुनिये और समझिये बड़ा ही आनन्गुदा एक कहानी है देखें क्या हुआ पुला कश्मिंचित ग्रामे एका निर्धना व्रधा इस्त्री न्या अवसक यानि कि प्राचीन काल में एक बुढ़ी औरत जो थी वो रहती थी उसके वाद तस्याचे एका दुहीता मतामा मनोहर गराइं उसके वाद उसकी एक दुहीत्री तो पति क्लों मनोहर सुन्धर सी 2 रहती है एक да महता सथाल फुल कि पुत्रerem आधि राधी दिश यानि कि उसकी माता ने एक भार घली में चावल चुनने के लिए उसको पुत्री को आदेश दिया पुत्री को आदेश कहा दिया कि सूरिया तपर तंडुलान ख़गी व्यो रक्षवथ यानि सूरिय के यानि कि धूप मैंने जो चावल रगए हैं उनकी रक्षवेटा तो आराम से बेट के इनकी रक्षा करना कोई जानवर कोई कवा कोई पक्षी आके उनको नहीं खाए इसके तो आराम से बेढ़ जा और धूप में इनका ध्यान रख तो किंचित काला अंत्रम की को विचित्र काक हा समुट्डिय तम उपजगामा हा अर्थार्थ कुछ समय बाद में विचित्र सा काक विचित्र मतलकब बहुत Diferent काक धिशार में各 लगत्व Dalian की कहाना सम्सार में और वहां पार बैढ़ जहाए जहां Papa उसमें चामलल में बैढ़ गे वहां पार कि तागल है पूर्मों तरश्राग है, आप और न Owok Sayre Singh कि उसने ऐसा काँर नहीं देखा जिसके रजत जंचु रजतинов लंग कि 15 में लोनी चॉश थी और स्वाण वाला उसके जो स्वाण वाला जो तोयजरें पूर पूरें काँरण हब कहुवा पूरा सrhने का उसके चुमच यह रज़ती थी और उसके पॉंध जो थे वो भी सुरण के ते गोर्वांत रख रहा ऐसा पहले कभी नहीं देखा तम तंडुलान खादंकम हसंदंकम विलोग के बाली का रोधी तुमारग्दा अर्थार जब वो कवा वहां पहुंचे आ और तंडुलान खादंक खा लड़ा और हस्का हुआ सारे चामॉट खाद आथा उसके बाद क्या भाली तुमारग्दा बाले वाली खाने लोच्व कर दिया तम निवानियंती थिश्फ वर शसका दूर बगाया और उससे परात् lima दिश्यरम पहह्शयों यानि कि मेरे चाए मदीम आयर माता अती मिनेर मेरी मान जो थी वो बहुत निर्दन थी इसलिए आप एने चाहण मत रहिए स्वान भक्षा काका प्रोग वाच सोने के कवे ने कहा क्या कहा माशु चहर मत सोच सूर्य उदय पुर्वाद ग्रामाद वही पीपल भ्रक्षम अनूत्वया आधंतव्यम सूर्य उदय से पहले काम करना पीपल के भ्रक्ष के रीचे सूर्य उदय से पहले वहाँ पर आजाना आने के बाद क्या मैं तुम्हें चावलों का मुल्य दे दूंगा ठीक है प्रहर्शिता वालिका विद्राम अपीनले पे अरे वालिका तो बहुत खुश हो गईगी मेरको तो सारे चावलों का मु यानि सूर्य उदय से पहले सूर्य उदय से पहले वहाँ पर उपस्तित हो गई कहां पर जहां पर उसको कोवे ने बुलाया उसके घर में अब देखना बहुत विचितर बात आने वाली है व्रक्ष से उपर विलो किया व्रक्ष से उपर जब उसने देखा साच आश्यरे चि शोपित केसे होगी तो देखो यर्क अत्र स्वान मयाह प्रासादो वर्तते और वहां पर सोने का बड़ा महल सा बड़ासा महल देखके एरान होगे तुम्हारे लिए सोपान उतार रहा हूं सोपान मतलब जो सीडी उदेन चटने की वो तुम्हारे लिए मैं उतार रहा हूं क्योंकि वो था प्रक्ष पर उसका महल बहुत उच़ए था नीचे से अगर कोई उपर रहेगा तो सीटी सी बात है सोपान से आएगा तांबे की सीडी से आऊगी बोलो किस सीडी से आऊगी उससी से मैं तुम्हारे ऊपर बुलुआँगा तो तेन अस्वान पर आक्षक हृति स्वर्याम प्रोवोचा प्रोवोचा यानि कंझा न निर्धना मातू दूहीता असमी कि मैं निर्धर मा की बेटी हूँ, तो क्या करें, ताम्र सोपानम एव आदमिष्याभी, मैं तो ताम्र की सीदी से आजाऊंगी, मुझे सौने चांदी में कोई इंडरेस्ट नहीं है, तो मैं तो उसी सीदी से आऊंगी, इसलिए मैं आजाऊंगी, पर हम सोण सोपाने, साथ स भवन प्रसाद, यानि कि उसने उस गरीब बच्ची के लिए सोने की सीदी उतारी, उसने मना किया, मुझे नहीं चाहिए, लेकिन उसने फिल भी उसके लिए सोने की सीदी उतारी, और सोने की सीदी से वो सीदी उपर आ गईगी, अब देखो आप आगे की बात, चिर कालम हो वोने वीचित्र वस्तुनी संझी आली में जैसे वे उसके परसाद में एंटर us..., इसके लिगाल वीचित्र सब्सकुष है, थी वो श्रांतंंः करने के लिए उसको कहा कि आराम हर कर आराम गहारि यां सबसे पहले तुम ट्राफ दोग इतो पुच्ता है उससे तो बाली का भ्याज और हुआ रहा है ताम रहीं इस ताल या पोजन करी शामी तो फिर निर्दन ती उसने भिर से तिया कि नहीं मैं तो केवल केवल ताम डेथी थालें नहीं बोजन करूंगी क्योंकि निर्दन असमी ठीक है तरण साकर्णिया सरा आश्यक भूजन अब सोने की ठाली मुसको भोजन लाकी परूस दिया ले बैटा तुखा तो वो तो बड़ी जब मैं कहे रही हूं मुझे चांदी तामे में चीह आप फिर मुझे सौने में दे रहे हूं तो यह तो उसके लिए बड़े कर्व की बात थी ठीके नेधा तरीक सुना दू भोजन अब भी बाली का खादिर वदी उसने पहुत स्वादिश भोजन वहां पर खाया जैसा उसी मान आज तक ने खिलाया होगा यह बात यह इसमें कह रहे हैं यह नहीं कह रहा हूं काको ब्रूते कवे ने कहा बाली के एहमाग अच्छामी मैं आ रहा हूं यत्वम सर्वदाच अत्रेवतिश्टम मैं जब तक आता हूं तुम यही रुखो और दव माता वर्तते चैका के लिए तुमारी मम्मी जो थी वह वहां पर अकेली ही है तुम शीद्रप एवस्रुव वो यह सब्सक्राइब के लिए तुम्हारी माध के लिए तुम्हें घर जाना होगा ऐसा कह करको इनको फो एकक्स में ले जाता है और बंडे जाना है के यतए जो highest चैका त्री और हम स्थुख कघी छीए मान, जो तुम्हेम नचुशा चाएं तिकी कानी तुम्हें supporting संदू इसने कहा कि जो सबसे चोटी संदूग है वही मेरे चावल का मुल्य हो जाएगा इतने से मेरा प्रियाद हो जाएगा इसके आप सबसे चोटी संदूग है वो मुझे दे दो यानि कि तीन बड़ी संदूगों में से सबसे छोटी संदूग उसमें सेलेट कर ली और उसने कहा कि मेरा चाओंदूगा मुली इसमें प्रयात हो जाएगा जरह बहुत करते हैं चारी सब्सक्राइब की一定要 पर आधे को सब्सक्राइब निल जाता कि उसको पहों उसको सबकुं neurolog रहाो सब कुछ उसके अंदर था यानि कि उसको मुल्य तो दूर की बाद है उसको तो वो सब कुछ मिल गया जो उसने कभी कलपना भी नहीं की होगी ठीक है ना उसके बाद देखो अब उसको मुल्य मिलिया उसके बाद उसी गाउं में एका परा लुपद एक बुड़िया और रहती थी ठीक है ना तस्या अपरी एक पुत्रिया से दूसकी लिए एक बेटी दी जान से सुनिये का फिर से काणी में ट्विश्ट है इर्शया सा तस्या स्वान कादस्या तो पता किया तो फुट्रिके साथ हुआ है यहानि कि क्या क्या गया? उसने ताव चावल जो थे शुखा दिए फिर वारक्षा अकाम उसको द्यूट कर दिया रक्षा के लिए फिर क्या होगा फिर वह इस होने का कवगा वहां पर आया आने के बाद तंडुलां जो चावल थे वह खाने लगा खाने के बाद उसने तत्रियों कारियर वहाँ पर वैसर कारिय किया फिर गत्वा साक आकम निर्भत सी अन्दी प्रोवचा उसको उसने भगाने की कोशिश की क्या था कि भो नीच का कहा अरे नीच का कहम आगता मैं आ रही हूं मुझे भी मेरा चामलों का मुल्य दे देना ऐसा वो दैरेक की बोल द वहां पर लेकर सब्सक्राइब कि भी सीधा सौपान की वाली बात आ गई कि सीधा वहां पहुंच गए और पहुंचने के बाद वह कहता है कि अब सौपान मैं आपके लिए उतारता हूं संवान मैं तर्ड जमय तम्न कहों सोने की सीधी दी से चांधी की इसे तांपे की से तो भर निर्डया पानी की आपानी खर गड़न धने अशेह लड़कि कोभे महान था और से लड़कीं वोलदिदिएघ रह वोलाओ सिवधूल दीए 78 सोने की सिर्धी से मैं आउंगी चांदी और तांबे में तो हमारे दादा पढ़ता था भी नहीं आएं तो मैं तो सिर्धी सोने से आऊंगी तो आप यार बार्म सोन कात लेकिन कववा बड़ा समध्दार था कि इसके मन में लालच है इसको तो मैं सीधा कर दोंगा तो फिर उस तो वो बोलताएं कि र्चान्दी में है घर जानेYes वह उसको श्रपशता संजुषिता यानि कि ऊसके सामने वह तीन संदूप्य उसने रखंघ लोगत्विष्था सा ब्रिहत तमा मंजुशा ग्रिहत वती यानि कि लोग के कारण वो जो उसमें लोग था लोग के कारण वो सबसे बड़ी जो संदू थी वो वाली संदू को महां से लेकर चली जाती है तो ग्रिहमा अगतियर सा यावद मंजुशा मुलकाट यती तावद भीश्वना कृष्ण शर्पा हो बिलो की तहड़ और जैसे वेजर जाने के बाद में जब वह अपनी बड़ी संदू कौल दिया तो उसमें एक भयानक सांप निकलता है बहुत ज़ादा बड़ा वाला काला काला जो सांप देखा होगा आपने इत्ते बड़े फन वाला जो सांप होता है वो उसमे माद्यम क्या था काक था कववा माद्यम था तो लोग का फल हमेशा बुरा होता है आप भी मत करिए का मैं भी नहीं करता हूं ठीक है तरन तरंदरम सा लोखम हूं परी तेज्यम और उसके बाद से उसने लोग जो है वो पूरा प्याग दिया तो यह हमारी कहनी इस प्रकार से प्ली हूं और बाद राद से बाद से थाटा है और यह है तर देज्ड़ रगी है तो लोग प्याह दोटती प्याशब कि ज़रा हूं धुर यह हमारी तो यह हमारी वाह रहनों शरखे राद